दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं राजेश रंजन जी, जिसे लोग पप्पू यादव के नाम से जानते हैं और इनके चाहने वाले इन्हें नेताजी भी कहते हैं। मधेपुरा के सांसद हैं और जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। इस वक्त किशनगंज में मौजूद हैं। जाहिर है किशनगंज में, पूरे सीमांचल में, बल्कि पूरे बिहार में जो बाढ़ से तबाही हुई है उसका मुसलसल ये जायज़ा ले रहे हैं, इलाके में आ रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, उनका दुख दर्द बांटने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मेरा यहाँ एक सवाल बनता है पप्पू यादव जी से कि सर, इलाका सारा तबाह हुआ है, लेकिन बार बार जब आप यहाँ आते हैं, किशनगंज में आते हैं, तो कहीं ना कहीं सियासी सरगर्मियाँ जहाँ बनी होती है वहाँ पर कहीं ना कहीं ये बात सामने आती है कि आखिर पप्पू यादव जी बार बार किशनगंज ही क्यों आते हैं? सर, इसको पॉलिटिकली देखते हैं आप या हमदर्दी रखते हैं यहाँ के लोगों के लिए?
जब मैं मानवतावादी बात करता हूं तो भारत से ऊपर बात करता हूं। मैं जाति, धर्म, मजहब, उन्माद, इन सब चीजों से बहुत दूर हूं। और मुझको लगता है कि कोई भी बाढ़, कोई भी घटना बिहार के किसी भी हिस्से में, किसी भी कोने में, नब्बे में हम एम एल ए थे तब भी, चाहे वो मगध में अभी पदयात्रा हम कर रहे हो या हिंदुस्तान का कोई भी घटना, चाहे वो सैनिक के साथ हो चाहे आम आदमी के साथ हो, सबसे पहले पप्पू यादव उस जगह, उस जरूरतमंद के नजदीक पहुंचते। वो सवाल किशनगंज नहीं है,
ठीक है,
सवाल है इंसानियत, सवाल सीमांचल नहीं है। ये राजनीतिक लोग गंदे होते हैं, वेश्या से बदतर होता है। इसके जीन में यही खुराफात होता है, क्योंकि उस वो सेवा नहीं करना चाहता, वो कुकर्मी है, वो इस्तेमाल करता है। पॉलिटिशियन इस मुल्क को जिस तरीके से लूटा है ना, और जिस तरीके से तबाह किया है इंसानियत को, मानवता को, उससे बड़ा गुनाहगार कोई नहीं है। इसलिए उसके जहन में यह सवाल होगा कि पप्पू यहां क्यों, पप्पू वहां क्यों। शायद इन लोगों ने जितना लूटा होगा उतना हमारी पार्टी और हमारे मित्रों ने, हम लोगों ने मिलकर के लोगों की सेवा हर घर तक पहुंचे होंगे। यदि हम किशनगंज आए होंगे तो हम देखने नहीं आए होंगे, आज भी किसी एक गांव को गोद लेने आए हैं।
बिल्कुल सही कहा सर आपने।
हम हम यहां आए तो यहां शिविर पहला शुरू करने वाला हमारी पार्टी है, और लोग भी कर लेते।
जी,
बिहार में एक सौ बत्तीस शिविर मैंने अभी शिविर के सीतामढ़ी के डी एम ने मेरे शिविर को कह दिया कि ये पप्पू मेरा शिविर है, तब इंटेलिजेंस ने लिखा मुख्यमंत्री को नहीं ये पप्पू यादव के तीनों शिविर है।
ठीक है
सबसे ज्यादा पॉकेट।
जी,
मैं भूखे पेट भजन इन लोगों की तरह नहीं करता हूं।
ठीक है,
इन लोगों की तरह ये लोग ये लोग जब ये लोग जब जिला परिषद अध्यक्ष बनने के लिए जब ये लोग करोड़ों खर्च करते हैं, एम पी बनने के लिए करोड़ों, एम एल ए बनने के लिए करोड़ों, जब हिंदू मुसलमान का राइट करवाते हैं, बैकवर्ड फॉरवर्ड का राइट करवाते हैं, कास्ट का राइट करवाते हैं, जब वो इस्तेमाल करता है गरीबी का, और ये लोग यहीं को लूट करके दस लाख खर्चा करके कहता है मैं भगवान हूं तुम्हारा।
सर दो बात आपने कही, मैं रोकना चाहूंगा यहाँ पे। आपने कहा कि आप आपने यहाँ के कुछ गांव को, जो विलेजेस हैं उनको आपने गोद लिया है। जिस तरह से नरेंद्र मोदी जी ने भी कई गांवों को गोद लिया था और गांव की स्थिति क्या है हम सब अच्छी तरह जानते हैं। आपने कहा हिंदू मुस्लिम राइट्स की जो लोग बात करते हैं ऐसे लोगों के आप खिलाफ हैं, लेकिन आखिर क्या वजह हो जाती है कि दो हज़ार चौदह के इलेक्शन में आप ऐसे ही पार्टी को समर्थन करते हैं और ऐसे ही लोगों के साथ जाते हैं?
मैं आपको बहुत ही बेहतर तरह से बता दूं, ओ बी सी यहां आए थे, उनको कहा कि वो उसके सपोर्ट, हमने सपोर्ट किसको किया?
जी चलिए।
और यदि मैं किसी के, मैं पर्सनली पप्पू यादव के बारे में जानू ना जनाब, जब यहां दंगा हुआ था, एक नहीं आज नहीं, जब यहां एक एक लोग घर से नहीं निकल रहे थे तो मैं यहां पर आकर के उन भय को खत्म किया।
जी। जी।
इससे पहले जब भी कभी कोई घटना हिंदुस्तान की स्थिति में हुआ, चाहे मेरठ का घटना हो चाहे बॉम्बे का, आज यदि नवाब पटौदी हैं, आज यदि वहां पर हमारे मित्र अबू आसिम यदि आज हैं, हमारे अध्यक्ष थे, हम दोनों एक साथ समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष थे, चाहे भागलपुर का दंगा हो, चाहे बम चला हो पप्पू यादव पर बिहार शरीफ में, चाहे, तो याद रखिएगा लालू यादव को पता भी नहीं था भागलपुर दंगा के बारे में, और पप्पू यादव भागलपुर दंगे में उसकी अखबारों ने लिखी थी कि पप्पू नहीं होते तो यहां कितने हजार लाशें जाती मुसलमानों की, अंदाजा नहीं था।
जी जी। जी।
और इतना नहीं, यह सवाल भी वैसे ही लोग करते हैं जिसको डर होता है कि किनशायद मेरे कौम का या मेरा वोट छिटक ना जाए।